नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube channel Indian Ayurvedic doctor पर। दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त mks Mahisaini. दोस्तों स्वागत है आपका फिजियोलॉजी फर्स्ट के क्रैश कोर्स में। आज तक हम एक से लेके फोर्टीन तक के चैप्टर अपलोड कर चुके हैं। अगर आप ये वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल की प्लेलिस्ट पर जाइए, physiology क्रिया शरीर के नाम से प्लेलिस्ट बना रखी है, उसमें आपसे एक से चौदह तक के वीडियो देख सकते हो। ठीक है, physiology first chapter number fifteen आज हम करेंगे अष्ट आहार विधि विशेष आयतन। देखो हम सिलेबस के अनुसार चल रहे हैं, एक भी टॉपिक मिसिंग नहीं है। आप अगर सही ढंग से स्टडी कर रहे हो, पूरे वीडियो देख रहे हो तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी फिजियोलॉजी में। इस, इस इन वीडियो में हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट श्लोक, किस तरह से क्वेश्चन आते हैं और टॉपिक को ईजी कैसे बनाना है, ये सारी बातें डिस्कस कर रहे हैं। तो आज चैप्टर है फिफ्टीन अष्ट आहार विधि विशेष आयतन, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट because ये चैप्टर ऐसे कैसा आता है जिसमें डिटो, इसमें कुछ चेंज नहीं करना, ऐसा कैसा आपको पूरा क्वेश्चन आ जाता है कि अष्ट आहार विधि विशेष आयतन को समझाइए, बीस नंबर। अलग अलग राज्यों में दस नंबर का भी आता है और अलग अलग राज्यों में पंद्रह नंबर का भी आता है। तो ये ऐसे कैसे डिटो को डिटो आ जाता है। अष्ट आहार विधि विशेष आयतन को विस्तार से समझाइए। कभी दो नंबर में आ जाता है कि अष्ट आहार विधि विशेष आयतन की कौन कौन है, मतलब अष्ट आहार विधि विशेष आयतन में क्या होता है। अभी जो आते हैं जैसे कि आठ आहार विधि विशेष आयतन कौन कौन से हैं, प्रकृति, करण, संयोग, राशि, देश, काल, उपयोग संस्था और उपयोगिता। अब देखो सप्तहार, कल्पना भेद और सात्यम्य वर्णन, ये दो अलग पॉइंट है इसमें एक्स्ट्रा, वो इनकी भी बात हम करेंगे। तो आगे बढ़ते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। आप मेरे सोशल मीडिया के हैंडल से भी जुड़ सकते हो ताकि आपको आयुर्वेदा से संबंधित न्यूज़ टाइम टू टाइम मिलती रहे। आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और बेल आइकन को जरूर दबाना और वीडियो पर कमेंट जरूर करके जाना ताकि मुझे एनर्जी मिलती रहे। अष्ट आहार विधि विशेष आयतन अध्याय नंबर पंद्रह, अष्ट आहार विधि विशेष आयतन, ये आपका एक कोटेशन है, याद हो जाए तो बहुत वेरी वेरी अच्छी बात है, क्योंकि ये है ना चरक संहिता में जो अगले साल आप सेकंड ईयर में स्टडी करोगे उसके लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसमें भी क्वेश्चन आता है। तो अपन बात करते हैं यहाँ पे अष्ट आठ आहार विधि विशेष आयतन, प्रकृति, करण, संयोग, राशि, देश, काल, उपयोग संस्था, उपयोगिता। ये आपको सीक्वेंस और क्रम वाइज याद करने हैं, कोई मिसअंडरस्टैंडिंग नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल सीक्वेंस टू याद होनी चाहिए। अब प्रकृति क्या है, अब एक एक के बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। तो ये आपको ऐसे कैसे रटना है, आपने ये कोटेशन लिख दिया, अच्छी बात है, याद हो गया। अब इनको लिख दिया, इनके बाद में एक एक का वर्णन करना है। जब भी क्वेश्चन आता है तो ऐसे कि जिस बुक, इस बुक में लिखा हुआ है ना या इस नोट्स में लिखा हुआ है, ऐसे कैसे आपको लिखना है।
जो स्वभाव में होता है उसे प्रकृति कहते हैं। अपन ने प्रकृति प्रकृति वाला चैप्टर पहले किया हुआ है। वह स्वभाव जैसे मैंने बताया ना, वैसे इसका तो स्वभाव ही ऐसा है, इसका तो गुण ही ऐसा है, ये क्रोधी वाला व्यक्ति है, ये इसका मतलब ऐसे अलग अलग बताया मैंने। तो उस तरीके से आपको ये याद होना चाहिए कि इसका स्वभाव ही ऐसा है। तो किस तरीके से वह स्वभाव आहार औषध द्रव्य में स्वभावतः प्रकृति रहने वाले लघु गुण आदि गुणों का ही है। जैसे उड़द, जो दाल होती है उड़द की, वो गुरु होती है, मतलब देरी से पचती है, और मूंग लघु होती है, जल्दी पच जाती है। सुअर का मांस गुरु होता है एवं मृग यानी हिरण का मांस लघु होता है। मतलब इनका स्वभाव है, इनमें अपन कुछ चेंज नहीं कर सकते, ऑटोमेटिकली है। मतलब अपन बोलते हैं ना इसके तो गुणसूत्रों में ही कमी है, जीन फैक्टर है, वही है, वही कॉन्सेप्ट है। अब आता है करण सेकंड। तो करण को क्या बोलते हैं? संस्कार, प्रिपरेशन। स्वाभाविक प्राकृतिक गुण युक्त द्रव में जो संस्कार मतलब घी है, ओके, घी का जो गुण है स्नेह का गुण है, उसमें अन्य गुण उत्पन्न करना। अब घी को किसी मेडिकेट घी मतलब अन्न औषधियाँ मिला के तैयार करते हैं तो मेडिकेट घी हो जाता है, ठीक है, तो उसे करण कहते हैं। तो संस्कार का एक सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट ये है कि घी है ना, जो अपना गुण तो छोड़ता नहीं है, ऊपर से मेडिकेट जो मतलब दवाइयाँ होती हैं उसका भी गुण अपने अंदर ले लेता है, तो डबल वाला हो गया। तो संस्कार इसलिए किया जाता है ताकि कोई भी व्यक्ति के साथ जब संस्कार किया जाता है तो ये होता है कि वो जो इसके अपने स्वाभाविक गुण है ना उसको तो चेंज ना करे, लेकिन नए गुण भी अपना ले। जल, अग्नि संयोग, सोच शुद्धा, मंथन, देश, काल, वासन, भावना आदि के द्वारा काल पुरुष बहुत दिन व्यतीत हो जाने से तथा विभिन्न प्रकार के पात्रों में रखने से उन गुणों का आदान किया जाता है। अब देखो किस तरीके से ये बोलता है कि भाई संस्कार किस तरीके से, जल मिला दो, जैसे दही में अपन जल मिलाते हैं तो मस्तु या तक्र तैयार होती है। अग्नि संयोग, गर्म कर दिया, गर्म करने से भी काफ़ी कुछ चेंज हो जाता है। शुद्धता, उसको शुद्ध कर दिया, प्राकृतिक रूप से प्राप्त करते हैं, बहुत सी चीज़ें अशुद्ध होती हैं। मंथन, मत दिया उसको। स्थान, किसी स्थान विशेष पे ले जाके, जैसे ठंडे स्थान से गर्म स्थान पे, तो गुणों में चेंज हो जाता है। काल, समय का फर्क पड़ता है। वासन मतलब पात्र, कौन से पात्र में, जैसे बोलते हैं ना कांसे के पात्र में रख देते हैं, मिट्टी के पात्र में रख देते हैं। आठ और भावना, जब आप भावना देते हो किसी में, जैसे कि घृत कुमारी की भावना, जैसे कि नींबू की भावना, नीम पत्र की भावना, ये ये आप सेकंड ईयर में जब इस चैप्टर को पढ़ोगे ना संस्कार, तो कम से कम 3 से 4 पेज में पढ़ो, क्योंकि जितने भी ये ना जल, अग्नि संयोग, सोच, मंथन, देश, काल, वासना, इनके ऊपर एक एक पैराग्राफ लिखा हुआ है वहाँ पे। तो कॉन्सेप्ट लिए, तो कॉन्सेप्ट कहाँ से जाता है? यहाँ से, करण संस्कार का। तो इसको मतलब गुणों में अंतर्धान चेंज करना करण कहलाता है। अब आता है संयोग। संयोग क्या है?
दो या दो से अधिक द्रवों को आपस में मिलने को संयोग कहा जाता है। सही बात है, दो को जोड़ना या दो से अधिक को संयोग कहलाता है। यह संयोग एक विशिष्ट क्रम को कराने वाला होता है, जो संयुक्त द्रव में रहने वाले अलग अलग द्रवों में वह कार्य नहीं होता। समझो इस बात को कि भाई दोनों भाई मिल जाएंगे तो ये तीसरा गुण भी कर लेंगे, अगर दोनों अलग अलग हो रहेंगे तो ये काम नहीं कर पाएंगे। जैसे कि कोई व्यक्ति इस लकड़ी को नहीं उठा सकता, ये भी नहीं उठा सकता, दोनों नहीं उठा सकते, लेकिन दोनों मिल जाए ना तो ये लकड़ी को उठा सकते हैं, तो ये अलग एक्स्ट्रा गुण जुड़ गया ना, यही बात है, इसलिए संयोग कहलाया जाता है। जैसे मधु और घृत तथा मधु, मछली और दूध का संयोग, मधु और घृत का समान मात्रा में संयोग जहर। देखो मधु भी जहर नहीं है ना घृत जहर है, मतलब जो घी है वो जहर नहीं है, लेकिन दोनों को समान मात्रा में मिला ले तो वो जहर समान कार्य करता है। और मछली और दूध का संयोग, मछली और दूध को भी साथ में नहीं खाना चाहिए, नहीं तो ये जहर बन जाते हैं। ओके, अब आता है राशि। राशि से आप क्या समझते हो? देखो ये जितने भी श्लोक हैं आपको शायद मुश्किल याद रहेंगे, इसलिए मैं बता नहीं रहा, लेकिन आपको हिंदी ये याद होनी चाहिए और वो भी टिप्स पे याद होनी चाहिए। मात्रा क्वांटिटी है, राशि का मतलब मात्रा और अमात्रा का फल निश्चित करने के लिए सर्वग्रह और परिग्रह राशि है। सर्वग्रह यानी सभी आहार द्रव्यों का एक पिंड में प्रमाण ग्रहण करना सर्वग्रहण कहलाता है। और परिग्रह आहार द्रव्यों का एक एक करके अलग अलग प्रमाण ग्रह को परिग्रह कहलाता है। अब इसका मतलब सर्वग्रह का मतलब सामान्य मतलब ये खाओगे भाई मैं पाँच लीटर मतलब पाँच किलो खाना खाना है मुझे, उसमें रोटी भी है, सब्जी भी है, छाछ भी है, अलग अलग अनुसार एक किलो हो गया पाँच। अब परिग्रह का मतलब ये है कि भाई दो सौ एम एल तो छाछ लेनी है, तीन चपाती लेनी है, इस तरीके से उसको पाँच किलो करना करना अलग अलग कॉन्सेप्ट वही है, लेकिन उसने अलग अलग प्रमाण लिया, भाई दो सौ एम एल छाछ ले ले, तीन चपाती ले ले, दो सौ ग्राम सब्जी ले ले, इस तरीके से वो होता है परिग्रह, अलग अलग मापा। किसी व्यक्ति ने भाई एक साथ सबको एक साथ रख के सर्वग्रह सभी आहार द्रव्यों को एक साथ तोल ले कि हाँ पाँच किलो। मैंने आपको उदाहरण देके बता रहा है एक देसी भाषा में, ताकि आप समझ सको, ऐसा एग्जाम में मत लिख देना, नहीं तो प्रॉब्लम आ जाएगी आपको। फिर आता है देश। देश पुनः स्थान को कहते हैं, जांगल प्रदेश, ठीक है, आनूप प्रदेश। तो जांगल यानी जहाँ वायु की अधिकता होती है, आनूप यानी वहाँ जल की अधिकता होती है। द्रवों की उत्पत्ति और उसके प्रचार में देश को सात्यम को जानना चाहिए कि जो अपन जो खाना बना रहे हैं, ठीक है, वो कौन से प्रदेश का है, कि आनूप प्रदेश से लेके आए हो कि जांगल प्रदेश से लेके आए हो। आनूप प्रदेश का सामान्य मतलब वहाँ पर जहाँ जलीय ज़्यादा है, नदी झरने बारिश होती रहती है, मतलब स्निग्धता युक्त हो। और जहाँ जंगल प्रदेश का मतलब है कि मरुस्थल हो, वहाँ पे मतलब कुछ सूखापन हो, तो वहाँ की जो औषधियाँ भी होती है ना वहाँ रूखी होंगी, बात प्रकोपित करने वाली होंगी, वही सब बातें। काल, टाइम। काल नित्य और अवास्तिक होता है। अवास्तिक काल रोग की अपेक्षा करता है। अवास्तिक काल में रोग की अवस्था बाल, युवा, वृद्धावस्था माना जाता है। नित्य काल ऋतु सात्यम की अपेक्षा करता है। हेमंत आदि ऋतु में अग्नि के अनुसार आहार ग्रहण करें। तो ये बोलता है काल के अनुसार भोजन ग्रहण करना चाहिए। देखो दो तरह के काल होते हैं, एक तो अपनी बाल अवस्था, युवा अवस्था, वृद्धावस्था, ठीक है, इसके अनुसार भी इंपॉर्टेंट है। और होता है जो नित्य काल होता है ना, जो मान लो अब इनमें युवा अवस्था, वृद्धावस्था और बाल अवस्था तीन हो गए, तो इनका जो युवा अवस्था, बाल अवस्था, वृद्धावस्था है ना, उनकी ऋतुओं के अनुसार, मतलब एक तो बाल अवस्था की ऋतु, उसमें अलग अलग भोजन खाना चाहिए। अब फिर अपन ऐसा नहीं कि भाई जो बचपन में जो मतलब गर्म ग्रीष्म ऋतु अपन ये भोजन करते हैं, ऐसा नहीं कि बुढ़ापे में वही खाना चाहिए, नहीं, बुढ़ापे में फिर अलग चेंज हो जाता है। ऋतु तो वही है लेकिन आपकी यह चेंज हो गई, वृद्धावस्था, बाल अवस्था के अनुसार ऋतु, अवस्था के अनुसार ऋतु, ये सब आपको याद होनी चाहिए इस तरीके से। वो रूल है भोजन करने के। उपयोग क्षमता, रूल ऑफ यूज, यह भोजन करने, आहार ग्रहण करने के नियम है, मतलब भोजन विधि, आहार विधि विधान में अपन बताया ना, उष्ण स्निग्ध, ये सारे बातें, ये पचे हुए आहार के लक्षणों की अपेक्षा करता है। पचे हुए आहार के लक्षणों की मतलब जो अपन भोजन ग्रहण करें वो पच जाए, इस तरीके से आहार करना चाहिए, इस तरीके से भोजनों के नियमों का पालन करते हुए आहार करना चाहिए। फिर है उपयोगिता, ये यूजर जो भोजन करने वाला है, मतलब मैं मैं भोजन कर रहा हूँ तो मैं उपयोगिता हो गया। जो स्वयं मनुष्य आहार द्रव्य भोज्य पदार्थों का उपयोग करता है एवं जिसके अधीन ओक सात्यम अर्थात शरीर सात्यम है। अष्ट आहार विधि विशेष आयतन से लाभ, दो नंबर का एक छोटा सा क्वेश्चन आता है, आपको याद होना चाहिए। ये आठ प्रकृतिकरण आदि शुभ फल देने वाले और आपस में एक दूसरे के उपकार करने वाले होते हैं, इसलिए उनको भली भांति जानना चाहिए, जानकर हित को ही इच्छा करने वाले होने चाहिए। मोह या प्रमादवश प्रिय होने पर भी अहितकर या परिमाण मात्रा में अशुक्र आहार को या दूसरी किसी वस्तु का सेवन नहीं करना चाहिए। देखो ये बोल रहा है कि मोह या प्रमादवश कि किसी चीज़ को अपन ज़्यादा पसंद है, जैसे मीठा किसी को ज़्यादा पसंद है, ऐसे नहीं कि भाई मीठा ज़्यादा पसंद है मीठा ही मीठा खाएंगे, नुकसान करेगा। और प्रमादवश किसी मतलब कोई बोल रहा है ज़्यादा ही अति प्रिय है, उसको भी अहितकर, आपको पता ही है अहितकर है, जैसे शराब हो गई, ठीक है, ज़्यादा मांसाहार हो गया, ये सारी बातें मना किए, आपको कितनी प्रिय हो लेकिन फिर भी नहीं करनी चाहिए। अब आती है सात आहार कल्पना भेद, वो थी अष्ट अष्ट आहार विधि विशेष आयतन थे ये, वो है सात आहार कल्पनाएं, अलग हैं, कभी कंफ्यूज मत होना। सात आहार कल्पना कौन कौन सी हैं? स्वभाव, संयोग, संस्कार, मात्रा, देश, काल, उपयोग, व्यवस्था, ठीक है। स्वास्थ्य और अस्वास्थ्य रोग में, रोग के होने में हेतु इन सात आहार कल्पना भेदों का विचार कर शरीर के लिए हितकर आहार का उपयोग करना चाहिए। आप सोचोगे कि ये तो सेम से ही है, उसमें भी प्रकृति है, उसमें भी संयोग है, उसमें भी संस्कार है, उसमें भी मात्रा है, तो देखो इनका सीक्वेंस अलग है और इनमें सात हैं वो आठ हैं। तो कभी मैं बोला ना सीक्वेंस में कभी गलती मत करना, ये सात आहार कल्पना भेद है वो अष्ट आहार विधि विशेष आयतन है।
स्वभाव का जल वही है, वर्षा जल, लाल चावल, सांटी, मूंग, लाव आदि स्वभाव प्रकृति से लघु होते हैं, वही सेम बात है। ये द्रव संयोग संस्कार आदि से विपरीत बन जाते हैं, बदल जाते हैं। जिस प्रकार व्रीहि से बनी ताज़ा लघु है, ये व्रीहि से बनी लाजा लघु है। व्रीहि गुरु होती है लेकिन लाजा बनती है तो वो लघु हो जाती है। संयोग वही है, दो से दो से अधिक एक साथ मिलाना। संस्कार वही है कि जल, अग्नि, सोच, मंथन, देश, इनके गुणों में अंतर्धान करना। मात्रा दो प्रकार की होती है, एकत्रित रूप से और अलग अलग मात्रा। देश से द्रव उपयोग करने वाले उत्पत्ति स्थान, भाई कहाँ से आया ये भोजन, वही काल, ऋतु की अपेक्षा, व्याधि की अपेक्षा, जीर्ण की अपेक्षा। देखो काल का एक इफेक्ट होता है, कोई व्यक्ति बीमार है तो उसका काल अलग होता है, ठीक है। कोई व्यक्ति वृद्धावस्था तो उसका काल के अनुसार भोजन अलग होता है। कोई व्यक्ति मतलब जीर्ण की अपेक्षा, जीर्ण के लक्षणों, तो मतलब अलग अलग व्यक्तियों में काल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है। अजीर्ण में भी भोजन करने से, ये बोल रहा है अजीर्ण, कोई व्यक्ति को अजीर्ण है उसमें भोजन कर रहा है, प्रथम आहार का अप्रतित रस उत्तरोत्तर रस के साथ मिलकर सब दोषों को शीघ्र विकृत कर देता है। Very very important chapter number 8 अष्टांग हृदय मैं डिटेल में बताया है इसको, अजीर्ण को, वो आपको याद होना चाहिए। फिर भी आपको ये याद होना चाहिए, स्क्रीनशॉट ले सकते हो। और है उपयोग व्यवस्था, बिना स्नान किए नहीं, निवस्त्र होकर नहीं, एक ही वस्त्र को पहनकर नहीं, मैले गंदे वस्त्रों को नहीं, बिना हवन किए नहीं, देवता और पितरों के लिए प्रथम दिए बिना नहीं, पहले अग्नि को दिए बिना, गुरुजनों को दिए बिना, बिना अतिथियों को दिए, बंधु आदि जिनके आने की तिथि निश्चित नहीं हो दिए बिना, कुत्ते पंछी चांडाल को दिए बिना, अपने आश्रित नित नौकर आदि या केवल आहार वृत्ति पर रहते हैं, जो गो गो घोड़े आदि इनको देखकर, उनको भी देखकर अधिकतर में किए उत्तम देश काल साधन युक्त अपने देश में अपने ही साधनों और अपने ही भोजन काल में मलाधारण किए, आभूषणों से अलंकृत सुगंधित लगाए गए, हाथ पांव धोकर गीले रख। ये ऐसे बोल रहा है, मैं आपको बताता हूँ कि भाई साफ वस्त्र होने चाहिए, गंदे कपड़े नहीं होने चाहिए, नहा लेना चाहिए, अपने पितृ अपने गुरुजन जो अतिथि आए उनको भोजन खिला के, अपने पशु पक्षियों को भी उनका ध्यान में रख के उनको भी खाना खिलाया जाए, वो सारी बातें करके अपन को भोजन करना चाहिए। मतलब रूल बता रहा है एक तरीके से, अच्छे वाले मैनर्स बोलते हैं ना भाई, अतिथि आया है उसको भी खाना खिलाओ, वही है देख, बातचीत नहीं करते हुए जल्दी रुक रुक कर उष्ण भोजन। सो आप जो अपन भोजन आहार विधि कर रहे हैं ना, कर रहे थे ना, आहार विधि विधान चैप्टर नंबर 12, उसके अनुसार आपको ये याद होने चाहिए। सात्यम में, सात्यम उसे कहते हैं जो नियमित अभ्यास के कारण सात आत्मा के अनुकूल हो जाता है और उचित होने पर अनुकूल हो जाता है, उसे ही ओक सात्यम कहते हैं। सात्यम के विकृत अनुकूल न होने पर असात्यम कहते हैं, ठीक है। अब इसका मतलब देखो, कोई व्यक्ति डेली ठंडा भोजन का अभ्यास करता है, उसको मतलब ऑफिस जाता है, सुबह टिप्पन में पैक करके ले जाता है और दोपहर में खाना खा जाता है, तो उसको ऑटोमेटिक वो सात्यम हो जाएगा, उसको वही खाना टेस्टी लगने लग जाएगा। अगर कोई वही टेस्टी खाना दूसरा व्यक्ति खाएगा, यार ठंडा खाना है मज़ा नहीं आया, लेकिन उसको वो सात्यम हो गया और वो अनुकूल भी है उसके लिए। और ओक सात्यम उसे कहते हैं जो मतलब अपनी बॉडी के लिए नुकसानदायक है, मतलब माइनॉरिटी में छोटी मात्रा में नुकसानदायक है, लेकिन फिर भी वो उसका निरंतर भोजन कर रहा है, भोजन कर रहा है, सालों से कर रहा है, उसको ओक सात्यम हो गया, मतलब उसके लिए वो नुकसानदायक अब नहीं रहा। जैसे कि अम्ल पदार्थ हैं, जैसे कि डोडा पोस्त अफीम है, जो व्यक्ति इनका सेवन करता है वो बचपन से ही, जैसे कि राजस्थानी इलाके में जो मारवाड़ी इलाके में इसका सेवन करते हैं, वो थोड़ा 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 पूरी बचपन से ही खाते रहते हैं, तो उनको वो ओक सात्यम हो गया, अब उनको मतलब वो चाहिए और उनको वो नुकसान भी नहीं करेगा। ठीक है। अब ये सात्यम प्रकार, सात्यम प्रकार तीन होते हैं, प्रवर, अवर, मध्य। सब रसों का सात्यम होना, अवर एक रस का सात्यम होना, मध्य मध्य रसों का सात्यम होना। प्रवर यानी सब रसों का, मतलब मधुर, अम्ल, लवण, कटु, तिक्त, कषाय, सभी रस इसमें है भाई। अवर एक ही एक रस ज़्यादा खा रहे हो तो वह असात्यम है। मध्य मध्यम रसों का एक दो तीन, मतलब तीन रसों का मिला जुला रहना। इस तरीके से ये चैप्टर क्लियर होता है। आपको कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन हो तो मुझसे बात कर सकते हो। I hope आपको काफ़ी हेल्प मिल रही होगी। आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। Thank you.